उत्तराखंड चुनाव 2022 से पहले प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी आज देवुभूमी उत्तराखंड के दोरे पर थे पीम मोदी ने उत्तराखंड में विजय संकल परहली के तौरान प्रदेश के हजारों करोडों को सौगाद दी है यहां से ही उन्होंने राज में पार्टी का चुनावी शंकनाद भी किया उन्होंने कहा कि गिंद्री की सरकार ने पांच साल में उत्तराखंड के लिए एक लाग करोड रुपे की योजनाय स्विकृत की है जो लोग यह पूछते थे कि उत्तराखंड में डबल एंजन की सरकार क्या कर रही है वे आज यह देख सकते हैं कि डबल एंजन की सरकार में उत्तराखंड की तस्वीर कैसे बदलती है यह मोदी ने विपक्ष पर हमला करते हुए कहा है कि वन रैंक वन पेंशन हो, आधुनिक अश्र सस्तर हो, आतंकवादिय को महतोर जवाब देना हो जैसे उन मुलोगों को हर स्तर पर सेना को हतोसाइद करने की कसम खा रखी दी आज जो सरकार है वो दुनिया को किसी देश के दबाब में नहीं आ सकती है हम राश्र प्रथम, सदेव प्रथम के मंतर पर चणने वाले लोग है रिधार मंतरी नरेंद्र मूदी ने यह भी कहा है कि साल 2007 से साल 2014 के पीच जो केंद्र की सरकार थी उसने 7 साल में उतराखंड में केवल 288 किलोमीटर नैशनल हाईवे बनाए जबकि हमारी सरकार ने अपने 7 साल में उतराखंड में 2000 किलोमीटर से अधिक लंबाई के नैशनल हाईवे का निर्मान किया है पीए मूदी ने आगे यह भी कहा कि सदी के शुरुवात में वाजपई जी पूरे देश को जोड़ने के लिए अक्टिविटी पर योजना की शुरुवात की थी फिर 2004 से 2014 तक 10 साल में देश में इंफ्रेस्ट्रक्टर के नाम पर घूटाले हुए और घपले हुए इससे देश को जो नुकसान हुआ है उसकी भरपाई के लिए हमने दोगनी गती से महनत की है और आज भी कर रहे हैं विधान मंतरी मोदी ने आज उत्तराघंड को 18,000 करोड रुपई की योजनाओं का सौगात दी है ऐसी तमाम बड़ी खबरों से जुड़े रहने के लिए बने रहिए पंजाबकेसरी.com के साथ झालe कैसे बने रहे जूल बड़े हैं कहें का साथ कहा सकतार है झाल झाल